हलो दोस्तो मेरा नाम है विश्वास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चाल दोस्तो आज के इस वीडियो में हम वेनम के 6-speed gear kit की अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं वेनम का gear kit कुछ इस टाइब के box में मिलता है हमें आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है वेनम मल्टि स्पेड गियर सिस्टम 6-speed box के एक सैड पर आपको यहाँ customer care number और email ID लिखा हुआ मिलेगा box के दूसरे सिरे पर यहाँ quantity one set इसका price और date of manufacturing दिया हुआ है मैंने इसे local cycling shop से लिया था अगर आप इसे online लेते हैं तो यह काफी महेंगा मिलेगा और इस तरह से box में pack नहीं मिलता है इसके spare parts अलग-अलग आते हैं online करीब 2000 के आसपास मिलेगा तो चलिए अब हम box को unboxing करते हैं और देखते हैं क्या-क्या मिलता है तो सबसे पहले हमें देखने को मिलता है एक shifter और एक handle grip तो चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं shifter की quality कैसी है तो यह रहा hand shifter और आप देख सकते हैं कि shifter पर numbering भी की हुई है जिससे आपको पता चल सके कि आपका chain कितना number gear पर है या कितना number gear चालो है क्योंकि यह 6 speed है इसलिए numbering 1 से लेकर 6 तक किया हुआ है आप देख सकते हैं यहां shifter पर easy shift लिखा है अब हम shifter को shift करके भी देख लेते हैं बहुत सारे shifters जैसे starlet के shifter पर number नहीं रहता है जिससे आपको पता नहीं चलता कि chain कौन से gear पर है जिसके वज़े से आपको cycle चलाने में दिक्कत होती है वायर आपको shifter के साथ लगा हुआ मिलता है और यह वासर और छोटा सा handle grip है जो आपको shifter के साथ ही मिलता है जिसे आप अपने cycle के handle में लगा सकते है इसके बाद हमे रियर डिरेलियर यानि पीछे का डिरेलियर मिलता है यह डिरेलियर बिल्कुल starlit के डिरेलियर जैसा ही है इस पर venom की branding की हुई है इसके spring की quality काफी अच्छी लग रहे है यहाँ पर आपको एक छोटा सा barrel adjuster भी मिलता है जिससे आप wire थोड़ा सा tight या loose कर सकते है और यहाँ पर wire tight करने के लिए एक nut और bolt दिया हुआ है और यहाँ पर दो screw दिया हुआ है जिससे हम upper limit screw और lower limit screw कहते है इससे loose या tight करके इसके द्वारा हम अपने डिरेलर को set कर सकते है इसके बाद हमें ये wire casing मिलता है जिसके अंदर हम shifter के wire को डालते है और यह रहा अपना six speed free wheel चलिए अब हम इसे बाहर निकाल कर देखते है ये free wheel भी starlet के free wheel के जैसे ही है इसे हम साधे cycle में लगा सकते हैं क्योंकि इसमें motor और पतला दोनों chain बैठता है तो starlet के gear kit और venom के gear kit में difference ये है कि starlet में hand shifter पर numbering नहीं होती है जबकि venom के hand shifter पर numbering होती है venom में आपको zip tie नहीं मिलती है जबकि starlet में आपको zip tie मिलती है तो इसलिए मैं आपको venom का ही gear kit लेने के लिए recommend करूंगा venom के gear kit starlet से थोड़े से महंगी है स्टारलिट के गेर किट 600 में आएगी तो वेनम के गेर किट 675 में आएगी तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ हो तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा और चैनल को सबस्क्राइब कर दिजेगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइब आएगी